जय श्रीमन्नारायण। आपके अपने YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। आइए आज आप जानेंगे परिवर्तनी एकादशी के बारे में। parivartini ekadashi kab hai, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, इस दिन भगवान विष्णु की किस प्रकार से पूजा करनी चाहिए, इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और उसके बाद परिवर्तनी एकादशी के पारण का क्या समय रहेगा और परिवर्तनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु को क्या भोग लगाया जाएगा, तो ये सब बातें इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके सब्सक्राइब कर लें और बगल में लगी बेल आइकन घंटी को भी दबा दें, जिससे कि हमारे द्वारा जो भी जानकारी दी जाए वो आपको प्राप्त हो सके। हिंदू धर्म में एकादशी का विशेष महत्व है। हर साल कुल 24 एकादशी पड़ती हैं। ऐसे में हर माह के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष में एक एक एकादशी पड़ती हैं और हर एक एकादशी का अपना अपना अलग महत्व होता है। ऐसे ही भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का विशेष महत्व है। इसे परिवर्तनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करने के साथ साथ व्रत रखने का भी विधान है। विष्णु पुराण के अनुसार इस दिन विष्णु भगवान की विधिवत पूजा करने से अक्षय फलों की प्राप्ति होती है और घर में सुख शांति बनी रहती है। परिवर्तनी एकादशी को पद्मा एकादशी, वामन एकादशी और जल झूलनी एकादशी इत्यादि नामों से भी जाना जाता है। आइए अब बात करते हैं परिवर्तनी एकादशी तिथि कब से प्रारंभ हो रही है। निर्णय सागर पंचांग के अनुसार इस साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 13 सितंबर दिन शुक्रवार को रात दस बजकर इकतीस मिनट से प्रारंभ हो रही है, जो कि 14 सितंबर दिन शनिवार को रात आठ बजकर इकतालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। ऐसे में परिवर्तनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट से लेकर के नौ बजकर ग्यारह मिनट तक है। इसके बाद राहु काल शुरू हो जाएगा। आपको बता दें कि राहु काल में कोई शुभ कार्य नहीं किया जाता है। आज के दिन राहु काल का समय रहेगा सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट से लेकर के दस बजकर चौवालीस मिनट तक। इस समय के अंतराल आप भगवान विष्णु की पूजा नहीं कर सकते हैं। इससे पहले आप भगवान विष्णु की पूजा कर लें। परिवर्तनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना किस प्रकार करें, आइए अब बात करते हैं। परिवर्तनी एकादशी पर सभी कामों से निवृत्त होकर के स्नान कर लें। उसके बाद भगवान विष्णु का मनन करते हुए व्रत का संकल्प करें। फिर एक तांबे के लोटे में जल, फूल और रोली डाल करके सूर्यदेव भगवान को अर्घ दें। उसके बाद पूजा आरंभ करें। सबसे पहले एक लकड़ी की चौकी लें या पाटा लें। फिर पूजा घर में एक लाल या पीला रंग का कपड़ा बिछा करके भगवान विष्णु एवं लक्ष्मी नारायण की मूर्ति स्थापित कर लें। मूर्ति नहीं है तो आप तस्वीर भी रख सकते हैं। उसके बाद पंचामृत दिखा करके स्नान कराएं। उसके बाद शुद्ध जल से स्नान कराएं। फिर उनको अच्छे से साफ कर लें। फिर उसके बाद उनको रोली, चंदन एवं समा के चावल अर्पित करें। इस दिन आपको वैसे चावल यूज नहीं करने हैं, व्रत वाले शाम चावल ही आपको यूज करने हैं। उसके बाद लक्ष्मी नारायण भगवान को पुष्पमाला अर्पण करें और उसके बाद लक्ष्मी नारायण भगवान की आरती करें। आरती करने के बाद उनको सुंदर सा भोग लगाएं। भोग में आप कुछ भी अच्छा मेवा की मिठाई इत्यादि ले सकते हैं और उसमें आप तुलसी दल अवश्य डालें। बिना तुलसी दल के भगवान विष्णु भोग अर्पण नहीं करते हैं, इसलिए उनको भोग में तुलसी दल अवश्य चढ़ाएं। भोग लगाने के बाद विष्णु भगवान को प्रणाम करें। उसके बाद दिन भर फलाहार व्रत रखें और द्वादशी तिथि को व्रत का पारण कर लें। परिवर्तनी एकादशी के व्रत का पारण द्वादशी तिथि को किया जाता है, इसलिए इस व्रत का पारण 15 सितंबर दिन रविवार को सुबह छः बजकर छः मिनट से सुबह आठ बजकर चौंतीस मिनट तक है। सूर्योदय होने के बाद व्रत का पारण कर सकते हैं। 15 सितंबर दिन रविवार को सूर्योदय होगा आपका छः बजकर सत्ताईस मिनट पर। उसके बाद भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने पर आप व्रत का पारण कर सकते हैं। इसके साथ ही इस दिन द्वादशी तिथि का समापन होगा शाम को छः बजकर बारह मिनट पर। तो मित्रों, अब बात करते हैं परिवर्तनी एकादशी के महत्व की। परिवर्तनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के वामन अवतार की पूजा की जाती है। इसे भारत के कई क्षेत्रों में पार्श्व एकादशी के रूप में भी जाना जाता है। इस एकादशी पर श्री हरि शयन करते हुए करवट लेते हैं, इसलिए इसे एकादशी को परिवर्तनी एकादशी कहा जाता है। जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा और विश्वास के साथ परिवर्तनी एकादशी का व्रत रखता है तो भगवान विष्णु की कृपा से उसके भाग्य में भी परिवर्तन आता है। इसे पद्मा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस व्रत में भगवान विष्णु के बावन अवतार की पूजा करने से वाजपेय यज्ञ के समान फल प्राप्त होता है और मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। यह देवी लक्ष्मी का आह्लादकारी व्रत है, इसलिए इस दिन लक्ष्मी पूजन करना भी श्रेष्ठ माना गया है। तो मित्रों, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि हमारे द्वारा जो भी जानकारी दी जाए वो आपको प्राप्त हो सके। अगर आपको किसी प्रकार की जानकारी लेनी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जय श्रीमन नारायण, जय श्री राधे।